बियार टीएस पर चलती आई बस में आग लगने की घटना ने सिस्टम की भी पोल खोल दी है बस जब खरीदी गई थी तब इसकी खुबियां बताते हुए अधिकारियों ने कहा था कि यदि बस में आग लगती है यहां धुआ उठता है तो तुरंट आलाम बच जाएगा ड्राइवर तारा चंद ने सूजबूर से हाथ से को टाल दिया आई बसों का संचालन सुबह साड़ी 6 बजी से सुरू होता है और रात को साड़े 11 बजे तक बस संचालित होती है इसकी बाद सुबह साड़े 5 बजे तक बसों का मिंटिनेंस होता है जिसमें बारीकी से बस की जाश की जाती है पार्ट्स भी देखे जाते हैं जिस बस में आग लगी मेंटिनेंस के दौरान उसमें कोई गड़वडी नहीं निकलने की बात अधिकारियों ने कही है वहीं बस ड्राइवर तारा चंद का कहना है कि दो दिन से वह उस बस को चला रहा था लेकिन कोई खराबी उसे भी नजर नहीं आई आई बस सहित अनिबसों का मेंटिनेंस देखने वाली एजनसी ट्रेवल्स टाइम्स को AICT SL के अधिकारियों ने आग लगनी की घटना के संबंध में नोटिस जारी किया है और दो तीन दिन में जवाब मागा है एजनसी को यह बताना होगा कि आधुनिक बस होने के वावजोत उसमें आग कैसे लगी साथ ही घटना के दौरान अलार्म और सिंसर ने काम क्यों नह किया एजनसी संबंध में बस निर्माता फर्म से भी चर्चा करेगी AICT SL कुल 44 आई बसों का संचालन करता है यह सभी बसे AC है 30 बस जहां CNG जबकी 24 बसे डीजल वाली है 4-6 बसों का बैक अप रहता है इस तरह सड़कपर करीब 48 बसे संचालित होती है आई बस का रोजाना बड़ी संचा में लोग इस्तमाल करते हैं आकडों में बात करें तो लगभग 65,000 यातरी रोजाना बस में सफर करते हैं आई बस में ओवरलोडिंग भी एक बड़ी संचा है बस में ज़ादतर श्टूडिंट ही सफर करते हैं सनिवार रविवार कोई आत्रियों की संचा कम रहती है लेकिन सामाने दिनों में सोमबार से सुक्रवार तक बस में ओवर्लोडिंग की स्थिती बनी रहती है CNG बस में 36 और डीजल बसों में 35 लोगों के बैटने की विवस्था है साथ ही 30 से 35 लोग बस में खड़े रहकर सफर कर सकते हैं लेकिन कई बार सोयात्री तक बस में रहते हैं ओवर्लोडिंग के कारण भी बसों में लोड बढ़ जाता है मेंटिनिंस का काम देखने वाली ट्रेवल टाइम एजनसी के अलावा AICD SL के अधिकारियों ने भी आग लगने की घटना के बाद अन्य बसों का सुपर विजन किया बसों का फिटनेस देखने के साथ ही अन्य चीजों को देखा गया हाला कि कोई कमी सामने नहीं आई सभी आई बसों में CCTV कैमरे लगे हुए हैं जिस बस में आग लगी उसमें भी कैमरा लगा था लेकिन आग लगने से वह जल गया अधिकारियों ने जब फुटेज के लिए DVR खंगाली जिससे पता चल सके कि कि किस तरह आग लगी लेकिन DVR भी बुरी तरह जली हुई निकली वहीं विजय नगर थाना छेतर का 1-2 किलो मीटर का इलाका भी CCTV की निगरानी में है पुलिस ने बस में आग लगने के फुटेज निकालने के लिए DVR देखी तो पता चला की कैमरे भी बंद पड़े हुए हैं बस श्टॉप पर लगे कैमरे में जरूर बस रुकने के बाद जाती हुई नजार आ रही है AICT SLK CEO मनोज पाठक ने बताया कि घटना को लेकर मेंटेनिस देखने वाली Travels Time Agency को नोटिस जारी किया है और दो-तीन दिन में रिपोर्ट मागी है उनसे पूछा गया है कि आग लगने की वज़े क्या है घटना के समय अलाम क्यों नहीं बजा साथ ही सिंसर ने भी काम क्यों नहीं किया सर्व सुविधायोग National Hospital समान तिराहा रीवा में अग कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां मिल रहा है आयशमान भारत निरामय योजना का लाप आयशमान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडी क्लेम की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोप, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के त्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं आपरेशन अवरीवा के नैशनल अस्पताल में उपलप्त है नैशनल हॉस्पिटल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के त्वारा उपलप्त करवाई जा रही हैं सभी सुविधाय आइस मांस से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करे मोबाइल नंबर 9691288560 पर या फिर संपर्क करे 756683551 पर हमारा पता है नैशनल हॉस्पिटल समानतिराहा रिवा संपर्क करे 07662 359974 पर या फिर संपर्क करे 8600288599 पर